दोस्तों, आज का टॉपिक है कि गलत English नहीं बोलना है। वैसे कोशिश करेंगे कि तो गलत English नहीं बोलेंगे। बाकी English speaking की जहां तक बात है, so far as English speaking is concerned, इसमें गलतियों को इग्नोर किया जाता है, लेकिन कोशिश करेंगे कि गलत English नहीं बोलेंगे। और ये गलती इसलिए होती है क्योंकि गलत व्यक्ति आपको पढ़ाता है, आप गलत जगह पर पढ़ते हैं, ठीक है, इसलिए ऐसा होता है। तो हम देखते हैं कि देखिए, अभी एक है प्लास। अक्सर मिस्त्री लोग क्या बोलते हैं ना, भाई हमारे हमको जरा प्लास दीजिए। सब जगह आपने देखा प्लास, प्लास थोड़ी होता है, प्लायर्स होता है, P L I E R S, pliers होता है ना, उसको प्लास बोलते हैं। तो यही है गलत बोलना। तो ऐसी गलतियां हमको नहीं करनी है, क्योंकि अगर ऐसी गलती करेंगे तो ये देखिए English जो है वो गली कूचे में बोले जाने वाली English नहीं है, ये बड़ी ही हाई प्रोफाइल लोगों की बोले जाने वाली जो है लैंग्वेज है। इसको रेस्पेक्ट देना है। अंग्रेजी अंग्रेज़ों की है, उनके अनुसार चलेगी, हमारे अनुसार नहीं चलेगी। तो इसमें बहुत रेस्ट्रिक्शंस नहीं है, आपको ध्यान देना है, बहुत ही अच्छा है। देखिए गलतियां कैसे होती हैं। हम अगर बात करें यहाँ पर तो English सीखने के लिए मीनिंग की जगह पर अगर आप फीलिंग इस्तेमाल करें या सेंस पकड़े, सेंस के जरिए, तो बहुत ही ज़बरदस्त और बड़ी ही अच्छी English आप बोल सकते हैं। क्योंकि हमको ये ध्यान देना है कि अगर बोलते समय कोई गलतियां हैं तो क्यों होंगी वो, क्योंकि उसका सेंस हम नहीं लगा पाते सही कि सही वर्ड का यूज हम कहाँ पर करें, सही उसका हम इम्प्लीमेंटेशन कैसे करें। मान लीजिए हो गया कि दूध फट गया है तो द मिल्क हैज ब्लास्टेड, ऐसा तो करेंगे नहीं कि मिल्क ब्लास्ट हो गया, फट गया है। मिल्क हैज टर्न्ड सावर हो जाएगा, the milk has turned sour, S O U R, इसको साउर बोलेंगे, साउर, सावर नहीं बोलते हैं, साउर, ठीक है। The milk has turned sour मतलब दूध जो है ना वो टर्न्ड साउर माने खट्टा हो गया है, मतलब फट गया है, खराब हो गया है। ये नहीं होगा कि द मिल्क हैज ब्लास्टेड। तो यही होता है सही सेंस लगाकर English ना बोलने का प्रॉब्लम है ना, तभी हम लोग गलत बोल जाते हैं। ऐसे बहुत सारी चीजें हैं। मान लीजिए अभी बोलना हो कि पंखा चल रहा है, अब पंखा चल रहा है तो क्या द फैन इज वर्किंग नहीं होगा? द फैन इज वर्किंग, पंखा चल रहा है। द फैन इज एक्टिंग, कार्य कर रहा है, हैं? या द फैन इज रनिंग, पंखा चल रहा है। मशीन जो होती है ना, उनके लिए हम लोग ऑन का यूज करते हैं। द फैन इज ऑन, बस सिंपल सिंपल वे में बोल दीजिए, इतना लंबा डेप्थ नहीं जाना आपको, आपको ट्रांसलेशन मोड पर नहीं जाना है, ठीक है, बहुत रूल्स में नहीं जाना है। The fan is on. AC का देखिए ब्लोअर होता है जहां से हवा फेंकता है ना एसी, तो AC is on, the AC is on, AC हो गया। कोई मशीन हो गया वो ऑन हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से ऑन है मतलब चालू चल रहा है। अब आदमी को चालू नहीं बोलेंगे, आदमी चालू है, तो आप जैसे मैं समझा रहा हूं ऑन करेंगे तो भाई आदमी चालू, आदमी चल रहा है तो द मैन इज ऑन, ऐसा नहीं। द मैन इज स्मार्ट मतलब आदमी चालू मतलब बहुत होशियार है, है ना, मैन इज स्मार्ट। इस प्रकार से चीजें जो होती है ना तो हमको सीखने में आसानी पड़ती है। और अगर हम सोचें कि गलतियां ना हो, तो गलतियां तभी नहीं होंगी जब हम उसका सही यूज करेंगे वर्ड्स का, ठीक है। आगे हम थोड़ा सा बात करते हैं आपसे कि बहुत English आसान होती है, इट्स अ इजी लैंग्वेज। अब देखिए टॉपिक हमारा था, आपने थंबनेल में देखा होगा कि कब वाइंड बोलें कब विंड बोलें, है ना, ये भी बहुत जरूरी है। तो वाइंड कब होता है? वाइंड और विंड जब नाउन का सेंस होगा, ठीक है, जब नाउन का सेंस होगा यानी हवा, जिसका मतलब हवा होगा, तो वहां पर हम बोलेंगे विंड। और जब वर्ब का सेंस होगा, ठीक है, एक्शन की तरह यानी क्रिया की तरह जब हम डब्ल्यू आई एन डी का यूज करेंगे तो वहां पर बोलेंगे वाइंड। जैसे the wind is blowing from the east, पूरब दिशा से हवा चल रही है, तो यहां पर विंड हो जाएगा। The wind is so cold, हवा बड़ी ही ठंडी है। I felt a gust of wind while sleeping, सोते समय मैंने हवा का झोंका महसूस किया, तो वहां पर विंड देखिए बोल रहे हम लोग, क्योंकि यहां पर सेंस हवा का हो रहा है। तो सेंस सीखेंगे, ध्यान रखिए, सेंस से English सीखेंगे, क्योंकि भैया ये लंबे रेस का गेम नहीं है, ये गोल चक्कर का गेम है, ठीक है, ध्यान देना आपको है। अगला देखिए, अगर हम वाइंड बोलेंगे तो वाइंड का जब एक्शन में बोलेंगे, वर्ब के रूप में बोलेंगे, तो कैसे, जैसे उसने अपना बिजनेस वाइंड अप कर लिया है, उसने अपना बिजनेस जो वाइंड अप कर लिया, बंद कर दिया है ना, वाइंड अप माने बंद करना। Please wind up the thread on the spool, यानी जो चरखी है ना, जो आप पतंग उड़ाते हैं, तो चरखी उसको हम लोग स्पूल बोलते हैं, एस पी डबल ओ एल। तो स्पूल पर जो थ्रेड है ना, धागा, उसको आप वाइंड अप कर लीजिए, लपेट लीजिए। अब यहाँ पर देखिए वर्ब के सेंस में हम लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। चाबी होती थी, चाबी, घड़ी की चाबी, हमारे बुजुर्ग लोग क्या करते थे ना, पहले चाबी वाली घड़ियां आती थी, जो रिस्ट वॉच होती थी ना, चाबी वाली होती थी। गांधी जी तो बगल में लटकाए रहते थे, तो उन घड़ियों को हम लोग ना चाबी भरते थे उसमें, तो उस चाबी भरने के लिए भी वाइंड होता है, ध्यान दीजिए आप, है ना। वाइंड द वॉच, घड़ी में चाबी भर दीजिए। अगला देखिए वाइंड द टॉय, अब खिलौने में चाबी भरना ना, तो वाइंड द टॉय, खिलौने में चाबी भर दो, वाइंड। तो देखो वाइंड का कितना सेंस निकला है। एक तो वाइंड का नाउन में जब हवा होगा, और एक वर्ब में उसका यूज करेंगे जब हम वाइंड बोलेंगे, ठीक है, विंड नहीं बोलेंगे। इसी प्रकार बहुत सारी चीजें होती हैं, हमको सेंस सीखना पड़ता है। अब हमने आपको इसके पहले वाले वीडियो में बताया था ब्लो। अब देखिए ब्लो का कितना सेंस होगा, ध्यान दीजिए। ब्लो मीन्स हवा के सेंस में होगा, जब हम फूंक मारकर कोई चीज बुझाते हैं। मान लीजिए बर्थडे है, आप बोलेंगे सर पहले केक काटने से पहले क्या करेंगे, मोमबत्ती बुझा दीजिए। तो फूंक मार के बुझाना होता ना, हवा, हवा से। तो फूंक मारने क्या होगा, अगर मैं बोलूं कि फूंक मार के मोमबत्ती बुझा दो, तो फूंक मार के अंग्रेजी क्या होगी भाई? अब फूंक मार के मतलब होता सेंस से लेंगे ना, हवा के सेंस में, तो ब्लो होगा। Blow off the candles, candles को ब्लो ऑफ कर दीजिए, फूंक मार करके बुझा दीजिए। तो मीनिंग नहीं निकालेंगे, ठीक है। ब्लो का मतलब फूंक मारना, सेंस समझिएगा।
आगे हिंदी में ट्रांसलेशन मोड पर बिल्कुल नहीं जाएंगे आप, ठीक है। अब आगे देखेंगे ब्लो द बलून्स, मान लो बर्थडे पार्टी है तो गुब्बारे भी तो फुलाने पड़ेंगे, तो गुब्बारों में हवा भर दीजिए। तो उसमें हवा भरने के लिए क्या हम लोग इस्तेमाल करते हैं, अगर ट्रांसलेशन मोड पर जाएंगे तो inflate, inflate the air in the cycle, है ना, साइकिल में हवा भर दीजिए, inflate, I N F L A T, inflate करना। तो आप इसको फिल द एयर नहीं करेंगे, हवा के सेंस में अगर हवा भरने के लिए है कि बलून में हवा भर दीजिए तो ब्लो द बलून्स होगा, blow the balloons, B L O W, ठीक है, गुब्बारे में हवा भर दीजिए। तो यहां पर ब्लो का देखिए सेंस है हवा के माध्यम से, please blow the sense, blow the balloons. अगला है ब्लो अप द मनी। अब कोई कार्यक्रम है तो पैसे उड़ाए जाते हैं ना, पैसे भी तो उड़ाते हैं हम लोग, तो उड़ाने के लिए क्या, पैसा उड़ाने की अंग्रेजी क्या होगी भाई, ब्लो अप द मनी होगा, पैसे उड़ाइए, please blow up the money, है ना, we have to rejoice this moment, हमको इस मोमेंट को रिजॉइस करना है, आनंद लेना है, इसका आनंद मनाना है। तो ब्लो अप द मनी होता है हवा उड़ाना। अब उड़ाना का अंग्रेजी देखिए ब्लो होगा, ठीक है, भरना का अंग्रेजी ब्लो होगा, बुझाना का अंग्रेजी ब्लो होगा। तो आपको सेंस समझना दोस्तों, तब हमारी गलतियां नहीं होंगी बोलते समय। एसी का ब्लोअर जैसे मैंने बताया आपको, एसी का ब्लोअर होता है, देखिए वो हवा फेंकता है, तो इसलिए वहां पर सेंस हवा का है, जहां से हवा निकलती है तो इसलिए वहां उसको हम लोग ब्लोअर बोलते हैं, क्योंकि वो हवा को ब्लो करता है, हवा को फेंकता है। फिर अगला देखिए ब्लो द हॉर्न, आपने देखा होगा ट्रक में बहुत ज्यादा लिखा रहता है, रोड पर जो है ट्रक चलती है उसमें पीछे आगे कहीं लिखा रहता है ब्लो द हॉर्न, इसका मतलब है भोंपू बजाइए, तो क्योंकि वो भोंपू जो आवाज आएगी ना तो वो भी हवा के जरिए आता है, इसलिए ब्लो द हॉर्न आ गया, हॉर्न को ब्लो कीजिए आप। वैसे तो बजाने के लिए प्ले होता ना कोई इंस्ट्रूमेंटल, अगर कोई चीज है तो उसको प्ले द म्यूजिक होता है, है ना, म्यूजिक को प्ले कीजिए, बजाइए। लेकिन यहाँ बजाने के लिए ब्लो का सेंस चूंकि हवा के जरिए है, इसलिए हम वहां पर ब्लो इस्तेमाल करेंगे, प्ले द हॉर्न, ठीक है, ये हो गया आपका। तो इस तरह से मैंने कहा कि किसका सही यूज होगा, आप सही यूज करके English बोल सकते हैं। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि हमें जो है गलत English बोलने से बचना है, तो वर्ड्स के इंप्लीमेंटेशन जो है उनको सीखना होगा कि वर्ड्स का सही यूज कैसे करें हम, ठीक है। आपको डरना बिल्कुल नहीं है, केवल गलती को पकड़ना, सेंस से बोल देना है बस, और कुछ नहीं करना है। गलत बोलने से डरना नहीं है, गलत तो होगा, गलतियां बहुत सारी होंगी, लेकिन आपको वर्ड्स के सही यूज दोस्तों आना चाहिए, बहुत जरूरी है। देखिए बॉलिंग है, bowling, B O W L, B O W L, उसको बहुत लोग बाउल बोलते हैं, कटोरा, कटोरा को बाउल पढ़ते हैं, B O W L bowl, bowl नहीं है, उसको बोल बोलते हैं, बोल, बोल मीन्स कटोरा। तो एक तो बोल माने होता है कटोरा, उसी बॉल का मतलब होता है गेंद फेंकना। जब क्रिकेट में होता नहीं है कि वो बॉलिंग कर रहा है, भाई ये प्लेयर जो है बहुत अच्छी बॉलिंग कर रहा है, तो ब्लोइंग, बॉलिंग होगा, बॉलिंग, बॉल में I N G लगा दीजिए, B O W L, ball माने कटोरा जो होगा ना, उसी में हम बॉल में आएंगे बॉलिंग। तो देखिए दो वर्ड हो गया, एक वर्ड का दो मीनिंग निकला ना, एक बॉल मीन्स कटोरा और दूसरा बॉल मीन्स गेंद फेंकना, ठीक है।
Wheels on the bus go round and round. देखिए कितनी प्यारी सी पोअम है। अब भैया पोअम बोलो, मैं पोएम नहीं बोल रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने खुद ही बताया कि गलत नहीं बोलना है, तो पोएम नहीं बोलेंगे, P O E M, poem नहीं बोलेंगे, पोअम बोलेंगे, क्योंकि उसका प्रोनाउंसिएशन जो होता है ना राइट, उसको हम प्रोनाउंस कैसे करते हैं, प्रोनाउंस कैसे करते हैं, पोअम के जरिए, पोअम बोलते हैं हम लोग, है ना। तो wheels on the bus go round and round, बहुत बढ़िया, मैं गा नहीं पा रहा हूँ। देखिए बताने से मतलब क्या है, गो। गो का मतलब केवल जाना नहीं होता दोस्तों, आज मैं बताऊंगा गो के कितने यूज होते हैं, क्योंकि अगर सही English बोलना है, फ्लुएंसी में English बोलना है, बढ़िया बोलना है, तो आपको थोड़ा सा ध्यान देना होगा कि जो उसका ट्रेंड है, जो उसकी ट्रेडिशन है, उसको थोड़ा सा फॉलो करना पड़ेगा हमको, ताकि कहीं पर अगर हम जाएं तो गड़बड़ी ना हो सके। क्योंकि English क्या है ना, वो, अ, गली कूचे की English जो है लैंग्वेज नहीं है, वो हाई प्रोफाइल लोगों की बोले जाने वाली लैंग्वेज है, तो हमें ध्यान देना है। Wheel on the bus go round and round. अब गो, ये बड़ी बढ़िया पोयम है, इसको पूरा आप देखिएगा सर्च करके, इसमें गो का कई मतलब होगा। Wheel on the bus go round and round, wheels का मतलब होता है पहिए, जो पहिए है ना वो गो माने हो रहे हैं। अब जाने का मतलब नहीं होगा, गो माने जाना, गो माने यहाँ होना और घूमना दोनों मतलब होगा। Wheels on the bus go round and round मतलब बस के जो पहिए है ना वो राउंड एंड राउंड क्या कर रहे हैं, गो, गो माने घूम रहे हैं, ठीक है, चल रहे हैं, गोल गोल घूम रहे हैं, गोल गोल हो रहे हैं, अभी इसका मतलब है, ठीक है। अगला देखिए, passengers on the bus go up and down, जो पैसेंजर हैं बस के वो अप एंड डाउन हो रहे हैं, मतलब चढ़ उतर रहे हैं, चढ़ रहे हैं उतर रहे हैं। अब गो का मतलब यहां पर चढ़ना उतरना हो गया, ठीक है। फिर अगला है वाइपर्स। वाइपर्स होता नहीं जो शीशे में लगा रहता है, जो शीशा होता है व्यू मिरर, तो व्यू मिरर में देखिए ऐसे वाइप करता रहता है, साफ करता रहता है, है ना, धूल है, पानी मान लीजिए बारिश, बारिश हो रही है तो वाइपर्स लगे होते हैं। Wipers on the bus go swish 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 लिखा रहता है, wipers on the bus go swish swish swish. तो जो वाइपर्स है ना बस के, वो स्विश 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 हो रहे हैं, ठीक है, हो रहे हैं, गो माने हो रहे हैं, स्विश स्विश हो रहे हैं ऐसा। तो ये ध्यान देना आपको है कि गो का कई मतलब होता है। अब डिटेल में चलते हैं और भी मतलब समझते हैं कि गो का मतलब जो होता है वो केवल जाना ही नहीं होता है। देखिए अगला वर्ड हमारा है ही इज गोइंग एंग्री। अब गो ऐसे बोलेंगे ना, वो नाराज हो रहा है, मैं नाराज हो रहा हूं, आई एम गोइंग एंग्री, तो गोइंग माने हो रहा हूं, मैं नाराज जा रहा हूं नहीं होगा, I am going angry. Getting भी होता है, आई एम गेटिंग एंग्री, तो गेट माने तो होना होता है, खैर तो गेट कब लगता है, जब दशा बदलते हैं, ठीक है। गेट और बीकम का कब यूज करते हैं हम लोग, ही इज बिकमिंग रिच, वो अमीर हो रहा है, ही बीकेम रिच, वो अमीर हो गया, क्योंकि उसकी स्टेट बदल गई, उसकी दशा जो थी ना वो ट्रांजिट हो गई, मतलब चेंज हो गई। जब एक दशा बदलती ना, किसी दशा जो हमारी मौके पर है वो दशा हमारी बदल जाती है। जैसे मान लो हम गरीब से अमीर हो गए तो आई बीकेम रिच, मैं अमीर हो गया मान लीजिए, तो पहले गरीब था फिर मैं अमीर हुआ। अब इसमें जो है ना स्टेट हमारी जो है वो चेंज हुई, ट्रांजिशन हुआ उसमें, ठीक है। तो यहां पर हम बीकम का यूज करेंगे या गेट का यूज कर लेंगे। आई गॉट एंग्री, मैं नाराज हो गया। माय टीचर गॉट एंग्री, मेरा टीचर नाराज हो गया, मतलब पहले एकदम बिल्कुल कूल माइंड में था, फिर नाराज हो गया। तो वहां जब दशा बदलती है ना, तो वहां पर होना के लिए हम लोग गेट का यूज करते हैं या बीकम का यूज करते हैं। अब यहां पर गो माने होना कैसे होगा, देखिए ही इज गोइंग एंग्री, नाराज हो रहा है, मतलब कि उसकी दशा जो है अचानक से बदलेगी। जब अचानक से बदलेगी तो उसमें गो आराम से लगा सकते हो आप, ठीक है। ही गॉट एंग्री, वो तो अलग पॉइंट है, है ना। ही बेंट एंग्री, वो नाराज हो गया, अब गो का सेकंड फॉर्म बेंट होगा, ठीक है। तो आप समझ गए होंगे कि जब दशा बदलती है ना, तब वहां पर हम लोग गेट और बीकम का यूज करते हैं, और जब अचानक से कोई चीज बदलती है तो हम लोग गो का यूज करते हैं। हालांकि ऐसा कोई मिथक नहीं है, कोई मिथ नहीं है कि एकदम राइट बोल रहा हूं मैं, लेकिन फिर भी 99% जो है ऐसा ही सेंस लगा करके हम लोग बोलते हैं, ठीक है। अब आगे देखते हैं, जैसे मान लीजिए यूज करके देखते हैं, ही हैज गॉन मैड। अब ही हैज गॉन मैड का मतलब क्या हुआ, वो पागल हो चुका है, वो पागल हो चुका है, इसका मतलब पागल हो गया है, ही हैज गॉन मैड, ठीक है, वो पागल हो गया है, मतलब गुस्सा हो गया, उसका कहने मतलब ये है, बहुत फायर हो गया एकदम गुस्से में। तब यहां पर गॉन का मतलब जो गो है ना, गो का मतलब यहां पर होना है, ये नहीं कि ही हैज गॉन मैड, वो पागल जा चुका है, वो जा चुका है पागल, वो जा चुका है पागल नहीं होगा, नहीं तो सेंस में लगाएंगे ना English में तो दिक्कत हो जाएगी, वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेशन नहीं करेंगे, हमेशा ध्यान दीजिए, ठीक है। आगे देखिए, अब इसके बाद में अगर लिखा जाए कि I am going, I am going to कोई भी काम करने के लिए, एक मैं गीत बता रहा हूं, छोड़िए पॉइंट को। जैसे देखिए ये हनी सिंह थे, है ना, हनी सिंह जी, उन्होंने गाना गाया था आई एम गोइंग लोका लोका लोका, ये गाना आपने सुना होगा, बहुत ही फेमस गाना हुआ था, आई एम गोइंग लोका लोका लोका। अब लोका का मतलब जानते क्या होता है? ये कोई लोका जगह नहीं है, अगर जगह होती तो ऐसा होता आई एम गोइंग टू लोका, मैं लोका को जा रहा हूं, मैं किसी लोका नाम की जगह पे जा रहा हूं, है ना। तो आई एम गोइंग टू लोका नहीं है, आई एम गोइंग लोका लोका मतलब कि मैं लोका माने होता क्रेजी होना, क्रेजी, दीवाना होना, पागल होना, ठीक है, सनकी हो जाना। आई एम गोइंग लोका लोका मतलब मैं दीवाना हो रहा हूं, मैं पागल हो रहा हूं, मैं क्रेजी हो रहा हूं, मैं सनक रहा हूं, कहने मतलब। तो आई एम गोइंग लोका लोका, अब लोका हो रहा हूं, ठीक है, यहां पर गो का मतलब होना। तो इस तरह से आपको ध्यान देना है कि गो का मतलब जाना ही नहीं होता है। जैसे आप अक्सर पूछते हैं व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या हो रहा है जी, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या चल रहा है, है ना, ऐसा कहते हैं ना हम लोग, व्हाट्स गोइंग ऑन, क्या हो रहा है। तो ये होता है कि गो का मतलब जो है वो जाना नहीं होता, बल्कि गो का मतलब होना होता है। अब हिंदी में देखिए अलग अलग इसके माने होते हैं, English अलग है, हिंदी अलग लैंग्वेज है। अगर आप उसको देखेंगे डिफरेंस करके तो दोनों अलग तरीके से बोला जाता है। जैसे मान लीजिए देखिए, अगर मैं बोलना है कि प्रिंसिपल साहब आ रहे हैं, तो हमारे हिंदी परंपरा में क्या होता है कि जो कोई हमारा बड़ा बुजुर्ग होता है जिसको हम लोग रेस्पेक्ट देते हैं, तो उसमें हम लोग जो है ना उसको प्लूरल नंबर में बोलते हैं। जैसे आप क्या कर रहे हैं, है ना, आप क्या कर रहे हैं, तो सामने वाला अकेला है ना, तो उसमें हैं क्यों लगाएंगे, ठीक है। वो तो होना चाहिए कि आप क्या कर रहे हो, ऐसा होता है। बहुत लोग बोलते भी हैं, मेट्रो सिटीज में अक्सर बोलते हैं आप क्या कर रहे हो, ठीक है। तो आप क्या कर रहे हो मतलब आप अकेले के लिए बोलो, आप क्या कर रहे हैं ये नहीं होना चाहिए। लेकिन कब होता है, चूंकि हम रेस्पेक्ट देते हैं सामने वाले को। प्रिंसिपल साहब आ रहे हैं, अब प्रिंसिपल आ रहा है मान लीजिए, तो ऐसा नहीं बोलेंगे प्रिंसिपल साहब आ रहा है। अब English में देखिए क्या होगा, English में होगा कि प्रिंसिपल साहब आ रहा है, है? और हिंदी में होगा प्रिंसिपल साहब आ रहे हैं। हिंदी में हमने बोला है क्यों, चूंकि हमने उनको रेस्पेक्ट दिया, वो हमारी हिंदी हिंदी के हिसाब से चलेगी। और English में क्या होगा, the principal is coming, principal आ रहा है। तो आपको ध्यान देना है कि हर चीज का मतलब जो होता है ना, ओवर टू ट्रांसलेट बिल्कुल नहीं करेंगे आप लोग, तो ये आपको ध्यान देना है। मेरे ख्याल से आपको समझ में आ गया होगा कि गो का मतलब जो है केवल जाना ही नहीं होता, बल्कि गो का मतलब होना भी होता है, ठीक है, घूमना भी होता है, कई चीजें होती हैं, ठीक है। तो जिस तरह से आपको सेंस आया ना English में, प्लीज आप सेंस लगाकर English बोलना, कभी भी वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट नहीं करना, क्योंकि इससे क्या होगा ना, आपकी फ्लुएंसी रुक जाएगी, आप कॉन्फिडेंटली बोल नहीं पाएंगे। तो ये प्रैक्टिस करो दोस्तों, जैसे मैं बता रहा हूँ ना, ये वीडियो जो इसकी सीरीज देखिए चल रही है, चार पांच वीडियो मैंने बनाया है, तो इससे आपको समझ में आएगा कि हमको English बोलते समय करना क्या है। English बोलते समय आपको बिल्कुल हिचकना नहीं है, फ्लो में बोलना है, बस सही यूज उसका करना है वर्ड का, है ना, सेंस से। Thank you so much for watching this video.